आपके माध्यम से मैं सभी दर्शकों को ये बताना चाहूँगा कि ऐसे जो भी दर्शक जिनकी उमर 25-30 से ज़्यादा है वो अपने रिस्ट प्रेक्टर्स को पहचाने आपको ये जानना चाहिए कि हिदय रोग खास्तोर से हिदय से धमनी संबंदित रोग भारत में बढ़ रहे हैं और इस करण अपने रिस्ट पेक्टर्स को पहचानने के बाद में उनको कंट्रोल भी करिए जैसे कि आपको धुमरपान बंद करना होगा अपना नियमित अहार खाना होगा आपको एक्सरसाइज नियमित करना पड़ेगा अपना कॉलेस्टरॉल को कंट्रोल करना होगा यादि आपको डायबिटीज है उसको भी कंट्रोल करना होगा और अपना वजन को बराबर अपने हाइट के हिसाब से मेंटीन करना होगा। यदि आप अपना हृदय को स्वस्त रखेंगे तो आपकी कॉलिटी ओफ लाइफ भी अच्छी रहेगी और आपका परिवार भी सुखी रहेगा। और कॉलिटी ओफ लाइफ के साथ आपकी आयू भी बढ़ेगी तो सर्टेनली अगर आपके अंदर किसी भी तरह के रिस्ट फेक्टर से तो उनका नियंतरन करें, इलाज करें और अपनी नियमित जाच करवाएं।